नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। ये हमारा खास प्रोग्राम है न्यूज़ रूम, जिसमें आज हम आप लोगों को देने जा रहे हैं इस समय की राजनीतिक अपडेट। इंडिया गठबंधन की बैठक होने के बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और नीतीश कुमार की पहली दफे फोन पर लंबी बातचीत हुई है। जेडीयू सूत्रों के हवाले से ये जानकारी मिली है कि उनके अनुसार दोनों नेताओं के बीच गठबंधन को मजबूती देने को लेकर चर्चा हुई है। इंडिया गठबंधन की बैठक के दौरान कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनाए जाने के ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल के प्रस्ताव के बाद से नीतीश काफी असहज महसूस कर रहे थे और उनकी नाराजगी को लेकर भी मीडिया में कई तरह की खबरें चलने लगी थीं। यहां तक कि ये खबरें भी आईं कि नीतीश ने भरी बैठक में इंडिया के बदले भारत नाम को सही बताया था। एनडीए की तरह नीतीश के स्टैंड में सोनिया गांधी भी हैरान रह गईं। सियासी गलियारों में ये चर्चा तेजी से फैली थी कि नीतीश कुमार खुद को इंडी गठबंधन में दरकिनार किए जाने से बुरी तरह से खफा हो गए हैं। ऐसे में माना जाने लगा कि वह कांग्रेस को बिहार में नुकसान पहुंचा सकते हैं। खड़गे का नाम पीएम कैंडिडेट के रूप में आने को लेकर राहुल गांधी ने अपनी और पार्टी की स्थिति को स्पष्ट करते हुए कहा कि उनको इस संबंध में किसी तरह की कोई जानकारी नहीं थी। ममता बनर्जी ने अपनी बातों को अचानक मीटिंग में रख दिया था। राहुल गांधी ने विपक्षी एकजुटता में नीतीश कुमार की भूमिका को अहम बताया और आगे भी गठबंधन की मजबूती के लिए विचार विमर्श करने की बात कही। राहुल गांधी ने नीतीश कुमार से बिहार में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर भी चर्चा की। नीतीश कुमार ने राहुल गांधी से कहा कि वह किसी भी समय मंत्रिमंडल में कांग्रेस मंत्रियों की संख्या बढ़ाने को तैयार हैं। कैबिनेट विस्तार में देरी को लेकर नीतीश ने कहा कि आरजेडी अध्यक्ष लालू यादव की ओर से स्पष्टता नहीं रहने की वजह से विस्तार नहीं हो पाया। आगे गठबंधन के सदस्यों की इच्छा के अनुरूप बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार कर लिया जाएगा। राहुल गांधी को पता है कि अगर अभी नीतीश कुमार को नाराज किया तो इसका मैसेज ये भी जा सकता है कि विपक्ष एकता के सूत्रधार को ही कांग्रेस ने दरकिनार कर दिया है। अभी बिहार में सीट बंटवारा भी होना है, ऐसे में नीतीश को नाराज करने का मतलब कांग्रेस को सीटों का नुकसान करना है। माना जा रहा है कि इसी वजह से राहुल गांधी ने इंडिया की बैठक के बाद नीतीश कुमार के थोड़ा शांत होने और इंतजार करने का वेट किया और फिर उनसे फोन पर बातचीत की। हालांकि अभी भी ये कहा जा रहा है कि उनतीस दिसंबर की बैठक में नीतीश कई बड़े फैसले ले सकते हैं।
आपको ये रिपोर्ट हमारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।